Hello everyone, welcome to the my channel. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Chapter 15 Perimeter And Area। ठीक है, अब इस चैप्टर को पढ़ने से पहले या इसके वर्कशीट को सॉल्व करने से पहले इसका एक ये इंट्रोडक्शन वीडियो है। इस वीडियो में मैंने Perimeter के बारे में, एरिया के बारे में बहुत कुछ बतलाया है, उनके फॉर्मूलाज के बारे में बतलाया है और जो वर्कशीट से पहले कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं हमको रिकॉल के लिए, उस उन सारे क्वेश्चन को सॉल्व किया है। बेसिकली ये जो वीडियो है ये एक इंट्रोडक्शन वीडियो है और वर्कशीट से पहले के क्वेश्चन पर ये सारा का सारा वीडियो बेस्ड है। तो इस वीडियो में हम लोग Perimeter से संबंधित Perimeter से संबंधित सारी जानकारी को प्राप्त करेंगे, उसके कुछ पुराने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो हमको याद होना चाहिए, जो हमने 5 क्लास में पढ़ा है, 4 क्लास में पढ़ा है, ये सब क्वेश्चन हमको याद होने चाहिए, तो उनको हम लोग अभी सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को Perimeter क्या है ये जानना आवश्यक है। तो Perimeter क्या है? The length of the boundary of a close figure is called the perimeter. कह रहा है कि किसी भी क्लोज फिगर के जो बाउंड्री का लेंथ होता है उसको हम लोग Perimeter कहते हैं। क्लोज फिगर का मतलब क्या, जो चारों तरफ से पैक है, जैसे कि स्क्वायर हो गया, रेक्टेंगल हो गया, ट्रायंगल हो गया, वो उसमें अंदर जाने का या कोई अंदर जाने या बाहर आने का कोई रास्ता नहीं है, वो चारों तरफ से या तीन तरफ से जितने भी उनके साइड है वो सभी पैक है। तो किसी भी क्लोज फिगर के बाउंड्री को के लेंथ को जब हम लोग मेजर करते हैं तो उसी को हम लोग Perimeter कहते हैं। अब Perimeter of rectangle, Perimeter of rectangle का एक फॉर्मूला है जिसको हम लोग, क्या है उसका फॉर्मूला, तो two into length plus breadth, मतलब two into L plus B. इसको हम लोग two into L plus B, L for length, B for breadth भी लिख सकते हैं। अब इसका फॉर्मूला जो है वो two into L plus B ही क्यों है? अब देखिए ये जो है ये हमारा रेक्टेंगल है। रेक्टेंगल के जो आमने सामने की भुजाएं होती हैं, आमने सामने के जो साइड्स होते हैं वो आपस में बराबर होते हैं। कहने का मतलब ये साइड और ये साइड, ये दो साइड जो है वो आपस में बराबर है, और ये साइड और ये साइड, ये जो दो साइड है वो आपस में बराबर है। तो ये हो गया इसका लेंथ और ये हो गया इसका वाइड्थ। तो दो लेंथ और दो वाइड्थ, इसलिए two into L plus B इसका फॉर्मूला होता है। अब नेक्स्ट जो है वो है Perimeter ऑफ स्क्वायर। तो Perimeter ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला है फोर इंटू साइड। अब Perimeter ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला फोर इंटू साइड क्यों है? क्योंकि इसके चारों साइड्स जो होते हैं वो बराबर होते हैं। तो चार साइड होता है स्क्वायर में और चारों बराबर होते हैं, इसलिए इसको फोर इंटू साइड से हम लोग इसके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि सर रेक्टेंगल का ने तो आप लोग बताया, आपने बताया, स्क्वायर का बताया, और भी तो बहुत सारे फिगर है, उनको कैसे सॉल्व करेंगे हम? तो उनको सॉल्व करने का कोई फॉर्मूला नहीं है, बस उनके हम लोग बाउंड्री वाल को मेजर करते हैं, बाउंड्री वाल को जोड़ देते हैं तो वो उसका आंसर निकल जाता है। हाँ, लेकिन जब लेंथ और स्क्वायर का निकालना है तो उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है, जैसे कि लेंथ का formula two into L plus B और स्क्वायर का फॉर्मूला फोर इंटू साइड। तो चलिए अब इसमें जो कुछ क्वेश्चन दिया गया है Perimeter के बेस्ड में, जो कि हम लोगों को पता होना चाहिए, उन क्वेश्चन को हम लोग अभी सॉल्व करते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, find the perimeter of the following figure. ये जो फिगर दिए गए हैं इनके Perimeter को, इनके Perimeter को हमको निकालना है। तो देखिए यहाँ पर जो ए नंबर में फिगर है वो हमारा ट्रायंगल है। अब उसमें हमको साइड का दिया हुआ है मेजर और हमको इसको Perimeter निकालना है। अब ये ट्रायंगल है तो ट्रायंगल का हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं है, तो इसको कैसे निकालेंगे हम लोग? तो इसके साइड को हम लोग ऐड कर देंगे, इसके साइड को हम लोग ऐड कर देंगे तो Perimeter निकल जाएगा। अब साइड मतलब क्या, ये बाउंड्री वाली, ये एक क्लोज फिगर है। अब क्लोज फिगर का ये जो बाउंड्री है इसके मेजर को ही तो Perimeter कहते हैं। तो चलिए इसका Perimeter निकाल लेते हैं। तो जब हम लोग इसका Perimeter निकालेंगे तो कैसे करेंगे, ये जो साइड है बस इसको जोड़ देना है। तो क्या है इसमें, three centimetre plus three centimetre plus two point five centimetre, ठीक है। तो थ्री और थ्री सिक्स, सिक्स और टू एट और पॉइंट फाइव, तो इसका जो आंसर हो गया वो हो गया एट पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। इसी तरह यहाँ पर फिगर जो बी है इसको देखते हैं हम लोग। अब इस फिगर में देखिए हमको ये चीज़ ध्यान रखना है कि हम इसमें Perimeter फाइंड कर रहे हैं। तो जब भी हम Perimeter फाइंड करें तो हमको सिर्फ और सिर्फ बाहर के इस क्लोज फिगर के साइड का ही मेजर लेना है, अंदर के साइड से हमको इसमें कोई लेना देना नहीं है। तो चलिए इसका Perimeter भी निकाल लेते हैं हम लोग। तो जो इसका Perimeter है इसमें क्या है, देखिए ये टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव, तो इसको पहले लिख लेते हैं two point five centimetre plus two point five centimetre. उसके बाद ये क्या है, ये फाइव है और ये थ्री पॉइंट फाइव है, तो फाइव सेंटीमीटर प्लस थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। हमने चारों जो बाहर के इसके साइड्स थे, बाहर के जो इसके बाउंड्री थे उसका मेजर ले लिया। अब ये अंदर में जो है उसको हमको इसमें नहीं लेना है, क्योंकि Perimeter में हमको उसका कोई काम नहीं है। Perimeter में निकाल लेंगे अगर हम लोग अंदर के मेजर को लेके, अंदर के साइड्स को लेके, तो वो हमारा गलत हो जाएगा। अब देखिए टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव ये हो गया फाइव, और ये फाइव टेन, टेन और थ्री थर्टीन और पॉइंट फाइव, तो इसका जो आंसर हो गया वो हो गया हमारा थर्टीन पॉइंट फाइव।
अब नेक्स्ट आगे देखिए सी नंबर फिगर पे क्या दिया हुआ है। तो देखिए सी नंबर फिगर है तो इसमें भी हमको इसके सभी बाउंड्री के मेजर को कर, ऐड करना होगा, बाउंड्री के इसके लेंथ को ऐड करना होगा। तो ये देखिए सबसे पहले इसको देख लेते हैं, ये फाइव है तो लिख दिया हमने फाइव सेंटीमीटर, ये टू और टू है तो लिख दिया यहाँ टू सेंटीमीटर प्लस टू सेंटीमीटर। अब ये टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव है तो यहाँ पर two point five centimetre plus two point five centimetre. अब ये टू बचा प्लस टू सेंटीमीटर। हमने सभी के मेजर को, सभी के लेंथ को लिख लिया। अब इसको क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे। तो ये फाइव टू सेवन और टू नाइन नाइन और ये टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव, फाइव हो गया तो नाइन में फाइव ऐड किया फिफ्टीन, सॉरी फोर्टीन और ये टू सिक्सटीन। तो इसका जो सारा मेजर आ गया जोड़ने के बाद वो आ गया हमारा सिक्सटीन सेंटीमीटर। तो मतलब इस फिगर का जो Perimeter हुआ वो क्या हुआ हमारा सिक्सटीन सेंटीमीटर। उसी तरह अब यहाँ पर फिगर नंबर जो डी है इसको भी मेजर करते हैं हम लोग, ठीक है। अब जब इसके Perimeter को निकालेंगे तो हमने क्या बोला, हमको ध्यान रखना है कि हमको अंदर के किसी भी लेंथ के या किसी भी बाउंड्री के मेजर को नहीं लेना है, हमको इसके साइड वाला जो बाउंड्री है, साइड बाउंड्री वाल है, उसी के लेंथ के मेजर को लेना है। अब वो लेंथ का मेजर हो या वाइड्थ का मेजर हो, ठीक है ना। अब जैसे ये देखिए four point five, four point five ले लिया हमने, four point five centimetre plus four point five centimetre. उसके बाद ये देखिए वन और वन, तो ये वन सेंटीमीटर प्लस वन सेंटीमीटर। अब ये वन पॉइंट फाइव और ये वन पॉइंट फाइव, ना ये इसको हम लोग लेंगे और ना ही इसको लेंगे, ठीक है। One point five centimetre plus one point five centimetre. अब इसको टोटल कर लेते हैं तो फोर पॉइंट फाइव और फोर पॉइंट फाइव नाइन हो गया, नाइन और वन टेन और वन इलेवन, और ये वन पॉइंट फाइव और वन पॉइंट फाइव थ्री हो गया, तो इसका जो आ गया ten plus thirteen centimetre answer. तो क्वेश्चन नंबर इसका जो वन था वो हमको गिवन फिगर का Perimeter निकालना था। तो Perimeter का फॉर्मूला होता है रेक्टेंगल और स्क्वायर का। उसके अलावा जितने भी फिगर है उन सभी के Perimeter को हम लोग इसी तरीके से फाइंड करेंगे। अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर जो टू है वो कह रहा है find the Perimeter of the rectangle whose dimension are given below. हमको कह रहा है कि रेक्टेंगल के Perimeter को फाइंड कीजिए जिसका डायमेंशन हमको दिया गया है। तो इसमें जो ए नंबर है वो क्या कह रहा है, length equal to forty metre, breadth equal to fifteen metre. अब ये डायमेंशन हमको यहाँ पर मालूम है और हमको Perimeter निकालना है ये भी मालूम है, और Perimeter किस चीज़ का निकालना है, रेक्टेंगल का निकालना है, ये चीज़ भी मालूम है। तो हम लोग यहाँ पर Perimeter ऑफ रेक्टेंगल के फॉर्मूला का अप्लाई करेंगे। तो Perimeter ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, तो Perimeter ऑफ जो रेक्टेंगल है वो हो जाएगा हमारा two into L plus B, L equal to length and B equal to breadth. Two है तो टू लिख लिया। अब लेंथ हमारा दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, फोर्टी, प्लस है तो प्लस, ब्रेथ हमारा दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, फिफ्टीन। अब इसको देखिए, ये टू को हम लोग अभी इसी तरह रख लेंगे। हम लोग पहले ब्रैकेट के अंदर वाले को सॉल्व करेंगे। तो ब्रैकेट में हमको फोर्टी प्लस फिफ्टीन है मतलब ऐड करना है, तो फोर्टी प्लस फिफ्टीन को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग टू को फिफ्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टू को फिफ्टी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा one hundred ten, fifty five to जा वन हंड्रेड टेन। अब ये सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब देखते हैं इसके बी नंबर क्वेश्चन को। तो चलिए देखिए बी नंबर में क्या दे रहा है, length eighteen metre and breadth thirteen metre. अब यहाँ पर उससे पहले देखिए जो ए नंबर है वहाँ पर हमारा ये लास्ट में जो आंसर है वो सेंटीमीटर नहीं मीटर में होगा, क्योंकि क्वेश्चन में जो हमारा लेंथ और ब्रेथ दिया हुआ है वो मीटर में दिया हुआ है, ठीक है। अब इसी तरह हमको यहाँ बी में देखिए, तो बी में चलिए इसको सॉल्व करते हैं। Perimeter ऑफ रेक्टेंगल निकालना है तो लिख लेते हैं पहले Perimeter ऑफ रेक्टेंगल। अब Perimeter ऑफ रेक्टेंगल लिख लिया। Perimeter ऑफ रेक्टेंगल लिखने के बाद इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है two into L plus B. अब इस फॉर्मूला को हम लोग अप्लाई करते हैं, तो टू है लिख लिया, लेंथ इक्वल टू क्या दिया हुआ है मेरे को एटीन, एंड ब्रेथ इक्वल टू क्या दिया हुआ है थर्टीन। अब पहले ब्रैकेट वाले को सॉल्व करेंगे हम लोग, तो एटीन प्लस थर्टीन क्या हो जाएगा, एट और थ्री इलेवन का वन और वन वन टू और वन थ्री, तो यहाँ हो गया थर्टी वन। अब थर्टी वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, वन टू जा टू और थ्री टू जा सिक्स, मतलब सिक्सटी टू। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा हमारे लिए सिक्सटी टू मीटर, ठीक है। तो इसका जो Perimeter आया वो क्या आया, सिक्सटी टू मीटर। अब चलिए सी नंबर को देखते हैं, सी नंबर में क्या करना है। चलिए तो सी नंबर में जो लेंथ दिया हुआ है वो दिया हुआ है थर्टी टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और जो ब्रेथ दिया हुआ है वो दिया हुआ है ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। और निकालना है हमको क्या, Perimeter ऑफ रेक्टेंगल। तो Perimeter ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है, two into L plus B. तो चलिए लिख लिया। उसके बाद टू है तो टू लिख लेते हैं। लेंथ क्या दिया हुआ है thirty two point five centimetre and breadth क्या दिया हुआ है ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर हम लोग थर्टी टू और ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव इसको जोड़ेंगे तो क्या आएगा, इसको जोड़ने से हमारे पास आ गया सिक्सटी, ठीक है। ये देखिए पाँच पाँच दस का जीरो हाथ में लगा एक, सात दो नौ, एक दस का जीरो हाथ में लगा एक, तीन दो पाँच और एक छः। और यहाँ पर, यहाँ पर ये जीरो आ रहा है तो ये सिक्सटी पॉइंट जीरो है, मतलब क्या है सिक्सटी है। तो टू को सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया तो सिक्सटी टू जा वन हंड्रेड ट्वेंटी, तो सेंटीमीटर में है तो ये हो गया वन हंड्रेड ट्वेंटी सेंटीमीटर हमारा आंसर। इसी तरह आप डी नंबर को देखते हैं, डी नंबर में क्या है, तो ये जो डी नंबर है उसमें लेंथ दिया हुआ है हमको 65 सेंटीमीटर, ब्रेथ दिया हुआ है हमको 4.5 सेंटीमीटर। सॉल्व करते हैं तो इसको सॉल्व करने के लिए पहले हमको क्या है, Perimeter ऑफ रेक्टेंगल निकालना है। तो Perimeter ऑफ रेक्टेंगल को लिख लिया जाए। अब Perimeter ऑफ रेक्टेंगल लिखने के बाद इसका जो फॉर्मूला होता है, जैसे कि two into L plus B, इसको लिख लेना है। उसके बाद two into L plus B लिख लिए, ठीक है। अब इसको अप्लाई करते हैं। 2 लेंथ कितना दिया हुआ है 65, ब्रेथ कितना दिया हुआ है 4.5, लिख लेते हैं। अब इसको ऐड करते हैं तो 65 और 4 69 हो गया और 0.5 है तो 0.5। अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फाइव जा टेन का जीरो हाथ में लगा वन, टू नाइन जा एटीन और वन नाइनटीन का जीरो, नाइनटीन का नाइन हाथ में लगा वन, टू सिक्स जा ट्वेल्व और वन थर्टीन। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आया वो आया 139.0, मतलब कि 139 सेंटीमीटर में क्वेश्चन है तो आंसर भी सेंटीमीटर में हो जाएगा। ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की ओर। क्वेश्चन नंबर 2 हमारा यहाँ पर समाप्त हुआ। अब क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर 3 है वो कह रहा है find the Perimeter of the square whose each side is. अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 2 में हम लोगों ने क्या निकाला, Perimeter ऑफ रेक्टेंगल। अब क्वेश्चन नंबर 3 में हम लोगों को क्या निकालना है, Perimeter ऑफ स्क्वायर। तो जब Perimeter ऑफ स्क्वायर निकालना है तो हमको साइड दिया हुआ रहेगा, और जब Perimeter ऑफ रेक्टेंगल निकालना है तो हमको लेंथ और ब्रेथ दिया हुआ रहेगा। अब Perimeter ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या बताया था मैंने स्टार्टिंग में, 4 इंटू साइड। अब यहाँ पर 4, अब साइड क्या दिया हुआ है 15, तो 15 को हम लोग क्या करेंगे 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 15 4 जा 60, तो इसका जो आंसर हो गया वो हो गया हमारा 60 सेंटीमीटर। ये क्वेश्चन 3 का ए था। अब क्वेश्चन नंबर 3 का बी देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बी में जो साइड दिया हुआ है वो है 173 सेंटीमीटर। तो चलिए Perimeter ऑफ स्क्वायर निकालना है तो इसको लिख लेते हैं Perimeter ऑफ स्क्वायर। उसके बाद Perimeter ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला लिख लेंगे। तो Perimeter ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला हो जाएगा 4 इंटू साइड। उसके बाद 4 को हम लोग साइड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो साइड यहाँ पर दिया हुआ है 173 सेंटीमीटर। अब 4 थ्री जा ट्वेल्व का 2 हाथ में लगा 1, 4 सेवन जा 28 और 1 29 का 9 हाथ में लगा 2, 4 वन जा 4 और 2 6। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 692 सेंटीमीटर। अब सी नंबर क्या है, सी नंबर कह रहा है 2.5 मीटर। अब इसका भी Perimeter निकालना है तो चलिए Perimeter ऑफ स्क्वायर लिख लेते हैं। Perimeter ऑफ स्क्वायर लिख लिया, उसके बाद इसका फॉर्मूला लगा लिया 4 इंटू साइड। अब 4 इंटू साइड क्या है, 2.5 मीटर है।
तो फोर फाइव जा ट्वेंटी का जीरो, हाथ में लगा टू, फोर टू जा एट और टू टेन, तो ये आ गया टेन पॉइंट जीरो। यहाँ डेसिमल के बाद एक रहता है, डेसिमल से पहले एक है तो यहाँ एक, मल्टीप्लाई में यही करते हैं हम लोग। तो ये जो आंसर आया वो आया हमारा टेन मीटर आंसर। अब इसमें क्वेश्चन नंबर डी को देखते हैं। जो क्वेश्चन नंबर डी है वो क्या कहता है, कितने को स्क्वायर को Perimeter का स्क्वायर निकालना है, कितने साइड का, तो टू पॉइंट जीरो सिक्स मीटर। चलिए इसको भी निकाल लेते हैं। तो Perimeter of square, Perimeter of square क्या हो गया, फोर इंटू साइड, फोर लिख लिया, साइड क्या है टू पॉइंट जीरो सिक्स मीटर। अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर सिक्स जो ट्वेल्व का टू, हाथ में लगा एक, फोर को जीरो से मल्टीप्लाई किया तो जीरो, हाथ में जो हासिल था एक उसको लिख देते हैं, फोर टू जा एट। अब यहाँ देखिए वन टू, तो यहाँ से देखेंगे one two one two decimal, इसमें तो डेसिमल है नहीं तो वन टू, तो टोटल डेसिमल की टोटल डेसिमल डिजिट क्या है तो वन टू, तो वन टू, तो यहाँ टू लिख दिया, तो एट पॉइंट वन टू मीटर ये हो गया हमारा इसका आंसर। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर थ्री भी यहाँ पर समाप्त हुआ। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो क्या है, कह रहा है a rectangular paper is four point six centimetre in length, four point six centimetre in length, तो एल लिख लिया हम लोगों ने, क्या है फोर पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। उसके बाद क्या करता है, and three point five centimetre in breadth, मतलब ब्रेथ यहाँ पर है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। कह रहा है फाइंड इट्स Perimeter. अब पेपर जो वो क्या है रेक्टेंगुलर है, उसके बाद लेंथ और ब्रेथ दिया हुआ है, इसका मतलब भी ये हम लोग को समझ में आ गया यहाँ से कि ये रेक्टेंगल है, तो हमको यहाँ पर Perimeter ऑफ रेक्टेंगल निकालना है। तो Perimeter ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला को अप्लाई कर देंगे। तो Perimeter ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है, two into L plus B. Two को लिख लिया जाए इसी तरह, लेंथ क्या दिया हुआ है फोर पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, ब्रेथ क्या दिया हुआ है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब ये दोनों को क्या करेंगे हम लोग, जोड़ देंगे, तो सिक्स और फाइव इलेवन का वन हाथ में लगा एक, फोर थ्री सेवन और वन एट, तो ये हो गया एट पॉइंट वन सेंटीमीटर। अब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, डेसिमल से डेसिमल के बाद कितना डिजिट एक, तो यहाँ पर एक के पहले लगा दिया डेसिमल, तो सिक्सटीन पॉइंट टू सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो सेंटीमीटर आंसर। ये क्वेश्चन नंबर फाइव था। अब क्वेश्चन नंबर फाइव भी है इसमें, जो कि ये लास्ट क्वेश्चन है Perimeter से रिलेटेड। तो Perimeter से रिलेटेड जो लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, उसको भी अभी हम लोग कर लेते हैं सॉल्व। ठीक है, चलिए, तो जो क्वेश्चन नंबर 5 है वो क्या कर रहा है, Raghu is having a chess board whose side is 26.5 centimetre. तो साइड जो है वो है 26.5 सेंटीमीटर, किसका है, चेस बोर्ड का है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग साइड ऑफ चेस बोर्ड। अब हमको Perimeter निकालना है किसका, चेस बोर्ड का। तो चलिए लिख लेते हैं Perimeter ऑफ चेस बोर्ड। अब चेस बोर्ड जो है वो क्या है, स्क्वायर है। क्यों? क्योंकि यहाँ साइड दिया हुआ है। तो क्या फॉर्मूला लगाएंगे, स्क्वायर का, 4 इंटू साइड। तो 4 मल्टीप्लाई 26.5। अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो 4 5 जा 20 का 0 हाथ में लगा 2, 4 6 जा 24 और 24 में 2 जो हाथ में था हमारा हासिल उसको ऐड करेंगे तो 26 का 6, फिर 2 4 2 जा 8 और 2 10, ये आ गया 106। अब यहाँ डेसिमल के बाद क्या है, पॉइंट, एक डिजिट के पहले पॉइंट है, एक डिजिट के बाद तो यहाँ पर एक डिजिट, ठीक है। अब यहाँ पर लिख दिया हमने सेंटीमीटर, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। अब ये जो हमारा Perimeter से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे वो यहाँ पर हमारा सॉल्व हो गया, खत्म हो गया। अब Area से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा अगर एक ही वीडियो में उसको कवर करते हैं तो, ठीक है। आखिरी में बस आप सभी से एक ये, यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए।